हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले है MSME लोन के बारे में क्योंकि आप में से काप ही सारे लोगों की हमें कॉमेंट देखने को मिलती है कि सर हमें हमारे MSME बिजनेस के लिए लोन चाहिए तो दोस्तो यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि आज के टाइम पर आपको आपके किसी भी MSME बिजनेस के लिए लोन मिलना एकदम सिंपल हो गया है क्योंकि आज के टाइम पर हमारी इंडियन गवर्मेंट भी काफी सारी ऐसी स्केम लेकर आती है जिसकी तायत आपको आपके MSME बिजनेस के लिए लोन मिल सकता है और उसी के साथ साथ में काफी सारी ऐसी भी बैंक है जो कि आपको आपके MSME business के लिए loan दे सकती है पर यहाँ पर आपको अपने MSME business के लिए loan के लिए apply करने से पहले आपके business के अंदर कुछ चीजों के बारे में अच्छी तरह से देख लेना चाहिए फिर उसके बाद ही आपको अपने business के लिए MSME loan के लिए apply करना चाहिए ताकि आपको बड़ी आसानी से आपके MSME business के लिए loan मिल सके और दोस्तों उन सबी चीजों के बारे में आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं तो देखो दोस्तों loan लेने से पेले यहाँ पर आपको loan लेने का और loan देने का process अच्छी तरह से समधना पड़ेगा यानि कि अगर आप loan लेना चाहते हो तो क्यों लेना चाहते हो तो इसका answer आपके पास चरूर होगा कि मुझे अपने business की growth के लिए loan चाहिए अभी बात कर लेते हैं bank के बारे में कि bank भी आपको loan देना चाहता है पर यहाँ पर उनको कही ना कहीं ये डर रहता है कि अगर आप उनसे loan ले लोगे तो उसका repayment या आप उसे time पर करोगे या फिर नहीं और इसके लिए bank क्या करती है कि आपके business का civil rank और company credit report civil के platform से collect कर लेती है इससे क्या होगा कि उनको आपके business के बारे में और अब जो loan लेंगे उसका repayment कि आप time से करोगे या फिर नहीं उसके बारे में complete details पता चल जाती है और यहाँ पर bank का क्या कहना है कि जिस भी business का civil rank एक से चार के बीच में आता है उससे जो भी loan मिलने के chance से वो भी बहुत ही ज़्यादा high हो जाती है और उसी के साथ साथ में उस business को काफी कम interest rate के उपर loan मिल सकता है और दोस्तो उसी के साथ साथ में यह civil rank आपको अपने business की credit history को अच्छी तरह से जानने और समझने के अंदर भी help करता है तो अभी हम बात कर लेते कि कैसे आप अपने business के लिए civil rank और company credit report को generate कर सकते हो तो दोस्तो यह सारी process GSTN based रहती है और पूरी तरह से paperless रहने वाली है तो दोस्तो इसके लिए सबसे पहले आपको civil rank.cibil.com की website पर आना पड़ेगा फिर यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से page open हो जाएगा फिर यहाँ पर आपको total 3 packages देखने को मिल जाएंगे आप अपने requirement के इसाब से select कर सकते हो for example यहाँ पर हमें basic 3000 रुपीस वाला select करता हो और यहाँ पर निचे continue के उपर click करता हो फिर यहाँ पर आपको अपना GSTN नमबर डालना होगा तो उसे में यहाँ पर अपना enter कर देता हो आपको अपना जो भी business का GSTN नमबर होता है उसे enter करना होता है फिर यहाँ पर सामने blue tick होगा उसके बाद में आगे की process हम करने वाल है तो यह सारी चीज़े को अच्छी तरह जरूर देखेगा तो यहाँ पर हम निचे click करेंगे और यहाँ पर blue tick आ गया है अभी यहाँ पर हम enter GSTN go paperless के उपर click करेंगे फिर आपके सामने कुछ ऐसा page open होगा यहाँ पर आपको अपनी सारी details अच्छी तरह से देख लेनी है और फिर सबसे निचे आपको आना है यहाँ पर contact information के अंदर यहाँ पर आपको official email id, mobile number और applicant का जो भी आपके company के या फिर business के जो authorized person होते हैं उनका नाम डालना होगा और फिर नीचे click करने के बाद यहाँ पर आगे बढ़ सकते हो तो चलिए सारी चीजे में जल्दी से करके आपको दिखा देता हूँ यह सारी details फिल करने के बाद नीचे आपको submit and continue के उपर click करना रहेगा फिर दोस्तों यहाँ पर आपको accept करना रहेगा फिर आपके सामने कुछ ऐसा page open हो फिर यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपके GST portal का जो भी username होता है उससे यहाँ पर enter करना होगा इससे क्या होगा कि आपकी registered email id और mobile number पर एक OTP आएगा जिसको यहाँ पर आपको verify करना होगा तो चलिए जल्दी सी यह process में कर देता हो दोस्तों यहाँ पर मैं आपके साथ एक बहुत important बात share करना चाहता हो कि अगर आप GST portal का username यहाँ पर सही डालते हो फिर भी यहाँ पर आपको इस तरह के error देखने को मिलता है तो इसमें दो चीज हो सकती है सबसे पहले तो आपको आपका GST portal का username चेक करना है अगर आपको लगता है कि वो सही है तो second वाला option आपको जरूर देखना पड़ेगा कि API access आपको देना पड़ेगा आपके GST portal के लिए और उसके लिए आपको आप Learn More के उपर क्लिक कर सबते हो और यहाँ पर उसकी पूरी process देख सबते हो कि सबसे पहले आपको login करना होगा आपने GST portal के अंदर फिर यहाँ पर आपको My Profile के उपर क्लिक करना होगा manage API access के उपर click करना होगा और फिर यहाँ पर उसे enable करना होगा और confirm करना होगा अगर यह process आप complete कर देते हो तो यहाँ से आप बड़ी आसानी से generate OTP के उपर click कर सकते हो तो इस चीज़ को आपको जरूर mind में रखना चाहिए पर हम continue करेंगे फिर दोस्तों आपके सामने ही कैसा payment के लिए page open होगा तो यहाँ पर आपको इसका payment online करना होगा फिर आपको आपके email ID के उपर इक OTP आएगा यहाँ पर हमारा total payment हो रहा है 3000 रुपिस का तो चलिए जल्दी सही से में online कर देता हो यहाँ पर आपको काफी सारा option मिल जाता है cards, net banking wallet, EMI, UPI scan and pay आपको जो भी सही लगता है उसकी मदर से आप payment कर सकते हो तो चलिए इसका payment जल्दी से में online कर देता हो तो दोस्तों यहाँ पर हमने इसका payment कर दिया है तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो कि congratulations, your civil rank and company credit report with GST report is ready यानि कि यह सारी चीज़े ready हो गई है अभी हमें हमारे email id open करना होगा और वहाँ पर एक छोटी सी process करने होगी तो चलिए वो मैं आपको करके दिखा देता हो तो दोस्तों अभी हमें हमारे email id के उपर email receive हुआ है जिस्के अंदर हमें login करना होगा तो यहाँ पर हम login नाव पर click करेंगे फिर हमें हमारे email id देखने के लिए मिल जाएगा यहां से हमें next करना होगा फिर दोस्तों हमें हमारे email id के उपर और एक email आएगा जिसकी मतरद से हमें password जनरेट करना है फिर यहाँ पर आपको सारी information देखने के लिए मिल जाएगी, यहाँ पर आपको आपका password set करना है, और यहाँ पर set password के उपर click करना है, तो चलिए जल्दी से हम यह set कर लेता हूँ, तो यहाँ पर हमारा password successfully set हो गया, अभी इसकी मदद से यहाँ पर हमें login करना रहेगा, तो दोस्तों कुछ इस तरह से यहाँ पर हमारी report हमें देखने के लिए मिल जाएगी, तो सबसे पहले यहाँ पर हमें click करना पड़ेगा, click करने के बाद यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हो कि यहाँ पर हमारी company credit report और हमारा civil rank ready है, तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं और आपकी company के बारे में सारी details निकाल सकते हैं, तो दोस्तों कुछ इस तरह आप भी civil rank.cibil.com की मज़ा से अपनी company credit report और अपनी civil rank भी यहाँ से अची तरह से पता कर सकते हो, तो दोस्तों यहाँ पर हमें हमारी civil rank और company credit report मिल गई हैं और इसे download करने के लिए यहाँ पर हमें business का GSTN नमबर नहीं है, तो SMAB आप यहाँ से अपनी company credit report और civil rank चेक कर सकते हो, इसके लिए सबसे पहले आपको civil rank.cibil.com की website पर आपको अपने requirement के सबसे पकेशिक करना होगा, फिर यहाँ पर आपको continue करना होगा, फिर यहाँ पर continue without GSTIN की उपर क्लिक करना रहेगा, और फिर company type क्या है, company के ID type क्या है, उसके बाद में company का address क्या है, state, city, pin number यह सारी चीजे डालनी होगी, और main सबसे होता है contact information यहाँ कि आपकी company का जो भी official email ID वो डालना है, जो भी authorized person है, उनका mobile number और उनके applicant का name, यह तीनों चीजे यहाँ पर आपको अच्छी तरह से डालनी होगी, फि तो यहाँ पर आपको अपनी company के इसाफ से डालना है, मैं अपने इसाफ से सारी चीजे डालके आगे की process आपको अच्छी तरह से समझा देता हूँ, तो दोस्तों यहाँ पर हमने सारी चीजे डाल दी, अभी आपने जो भी mobile number डाला होगा, registered, उसके उपर ही OTP आएगा, जिस से यहाँ पर मैं enter कर देता हूँ, और फिर यहाँ पर continue के उपर आपको click करना रहेगा, तो दोस्तों यहाँ पर हमने हमारा mobile number successfully verify कर दिया, अभी इसका payment हमें online करना होगा, जिसका payment आप cards, net banking, cash, cash card, EMI, UPI, या फिर scan and pay की मदद से कर सकते हो, यहाँ पर हमें total 3000 रुपीज का payment क करना होगा, तो चल यह जल्दी से में कर देता हूँ, तो दोस्तों यहाँ पर इसका payment हो गया, यहाँ पर जैसे का आप देख रहे हो कि thank you for your payment, यानि कि यहाँ पर हमने successfully payment कर दिया, आभी आगे की process में आपको समझा देता हूँ, तो दोस्तों payment successful होने के बाद आपके सामने अपनी CBIL rank और company credit report जानने के लिए आपको क्या करना होगा, कि आपकी company के जितने KYC document है, वो सारे यहाँ पर upload के उपर click करके upload करना होगा, फिर CBIL क्या करेगा, कि KYC authentication process की मदद से आपके सारे document को verify करेगा, और इसके verification के बाद इसका login ID और उसका password उसकी जो भी details होगी, वो आप को courier की मदद से आपके तब कहुंचा ही जाएगी, जिसका यूज करके आप CBIL के platform पर आ सकते हो, यहाँ पर login करके जैसे हमने आगे बताया था, ठीक उसी तरह है, यहाँ पर आप अपनी company की CBIL rank और company credit report को अच्छी तरह से देख सकते हो, तो दोस्तों कुछ इससर अगर आप आपके पास GTI number नहीं है, तो भी इसका यूज आप अच्छी तरह से कर सकते हो, तो दोस्तों अगर हम बात करें कि आपको डॉक्यमेंट के अंदर क्या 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 अप्लोड करना होगा, तो उसकी सारी डीटेल्स यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी, कि अगर आ सारे डॉक्यमेंट को अच्छी तरह से वेरिफाइ करेगी, और उसको वेरिफाइ करने के बाद सीबिल का लोगिन आईडी और उसका पास्वर्ड उसकी जो भी इनफर्मेशन होगी, वो आपको कूरियर की मदद से आपके घर तक क्या फिर आपकी ओपिस ने जो भी आपने डालोगा, वहाँ तर वो पहुचा देगे और उसकी मदद से आप डायरेक्ट सीबिल के प्लेटफरम के अंदर लोगिन कर सकते हो, उसको लोगिन करने के बाद यहां से आप अपनी कंपनी क्रेडिट रिपोर्ट और सीबिल रेंक को अच्छी तरह से चेक कर सकते हो, तो दो दोस्तों मुझे आता है कि आज के वीडियो आपके लिए जरूर हेलफम हेलेस। वीडियो प्षंद आती लाइक करना, इस वीडियो को इपनी हीडियो के सथा सेयर करना, तो चले दोस्तों मैं आप से फेल मिलता हूँ एक लग वीडियो के साथ।